नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। और आज का वीडियो जो होने वाला है वो columnist, scriptwriter और content writer के बीच में क्या डिफरेंस होता है उसके ऊपर होने वाला है। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि ये scriptwriter, columnist और content writer में क्या सिमिलैरिटीज़ होती हैं, तो ये तीनों में ही आपको लिखना होता है। ये प्रिंट media का ही एक फॉर्म है और ये तीनों में आपको शब्दों के ज़रिए सामने वाले जो ऑडियंस है उसको अट्रैक्ट करना होता है। ठीक, अगर मैं बात करूँ ये तीनों में क्या अंतर होता है, तो सबसे पहले अगर columnist जो होते हैं, columnist का काम होता है कि डेली बेसिस पे न्यूज़ेस को लिखना और आसान भाषा में लिखना ताकि उनका और ताकि उनके ऑडियंस जो है उसको समझ पाए। अगर जैसे हम लोग देखते हैं कि कोई भी घटना होती है, newspaper वगैरह हम पढ़ते हैं, तो कोई भी घटना होती है उसको फाइव डब्ल्यू वन एच के फॉर्म में लिखते हैं columnist और उसको newspaper में एक कॉलम में सजाते हैं ताकि जो रीडर है उसको पढ़ने में आसानी हो। और columnist अपना काम डेली बेसिस पे करते हैं, मतलब वो रोज़ अपना काम करते हैं। ठीक, अगर हम बात करें कि scriptwriter क्या होता है, तो scriptwriter को हम आ, सिंपल भाषा में ऐसे समझ सकते हैं कि बहुत सारे लोग टीवी देखते होंगे, सीरियल्स वगैरह देखते होंगे और बहुत सारे लोग मूवीज़ वगैरह देखते होंगे। ठीक, तो उसमें क्या होता है कि जो कहानियाँ हम लोग को प्रेजेंट करी जाती हैं, चाहे वो सीरियल में हो गया या मूवीज़ वगैरह में हो गया या फिर किताबों में भी आप बहुत सारी कहानियाँ पढ़ते होंगे, तो उस कहानी में जो Content या स्टोरी आपको प्रेजेंट करी जाती है वो इस तरीके से प्रेजेंट करी जाती है कि जैसे कि कितने कैरेक्टर्स हैं, वो कैरेक्टर्स आपको बताए जाते हैं, उन वो कैरेक्टर का क्या क्या रोल है, क्या वो रोल प्ले कर रहे हैं, कौन सा एक्टिव it means कौन सा पॉजिटिव कैरेक्टर है, कौन सा नेगेटिव कैरेक्टर है, वो कैरेक्टर क्या काम करते हैं, ये सब चीज़ें जो है वो एक scriptwriter लिखता है। और scriptwriter जो है बेसिकली आप लोग देखेंगे जो टीवी सीरियल्स के जो स्क्रिप्ट लिखे जाते हैं, कहानियाँ जिस तरीके से प्रेजेंट करी जाती हैं वो उनका काम होता है। और मूवीज़ वगैरह में जो आप कहानियाँ देखते हैं वो भी एक scriptwriter ही लिखता है। ठीक, अगर मैं बात करूँ content writer की, content writer क्या होता है, तो ये बेसिकली मोस्टली आपको एडवर्टीज़मेंट के फील्ड में देखने को मिलेगा। जी हाँ, और एडवर्टी content writer का सबसे इम्पॉर्टेंट काम ये होता है कि जैसे कोई भी प्रोडक्ट हो गया तो उस प्रोडक्ट पे किस तरीके का Content जाना है, यानी कि बहुत सारे प्रोडक्ट पे आप देखे होंगे कि ऐसा लिखा होता है no preservatives, no sugar, no artificial colours, ये सब चीज़ें जो है क्या क्या Content जाने हैं जिसकी वजह से जो ऑडियंस है वो अट्रैक्ट हो और अपने ज़रूरत के हिसाब से वो सामान को ख़रीदे। ये काम जो है एक content writer करता है। ठीक, content writer जो है जिस तरीके से आप देखते होंगे अमूल का ऐड आता है कि अमूल दूध पीता है इंडिया, ये एक लाइन दी जाती है, टैग लाइन दी जाती है। ये इसलिए ये जो टैग लाइन है वो एक content writer लिखता है। Content writer क्रिएटिव फॉर्म में एक दो हिट लाइन देता है जिसकी वजह से ऑडियंस के दिमाग में वो लाइन डायरेक्ट स्ट्राइक करे और ऑडियंस उस प्रोडक्ट को ख़रीदने के लिए बेचैन हो जाए और उस प्रोडक्ट के लिए एकदम बेताब रहे। ठीक, ये काम होता है एक Content writer का। Content writer, script writer और columnist होते हैं, ये तीनों ही अलग अलग होते हैं और इनका काम भी अलग अलग होता है। ऐसी और भी वीडियोस पाने के लिए या फिर आपको कोई भी मन में सवाल है उसकी आ, उसका आंसर पाने के लिए आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा। मैं कोशिश करूँगी उस पर भी वीडियो बनाऊँ। और इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो मेरे वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.